प्रेंड वेल्कम टू रेखा क्रियेशन मैं आज आप लोग के लिए फैंसी बाजू डिजाइन लेकर आई हूँ सबसे पहले मैं आपसे ये कहना चाहती हूँ अगर आप हमारा विडियो पहली बार देख रही है तो जल्दी से उसे सब्सक्राइब कर ले और उसके बाजू में एक नॉटिफिकेशन वेल है उसे जल्दी से क्लिक कर ले ताकि मैं जब भी अपना कोई नया विडियो अपलोड करू तो उसका नॉटिफिकेशन आपको तुरंत मिलेगा फ्रेंड देखिए इसकी टोटल लंबाई है साड़े साथ और हमें कम्क्लीट चाहिए साड़े 5 पे एक्स्ट्रा है फ्रेंड उसे हम मोडने के लिए यूज करेंगे जो हमने एक्स्ट्रा कपड़ा लिया है इसकी हमारी फिटिंग है बाजू की 5 फाइब से फ्रेंड हमने इसके यहां से हमने साड़े तीन पर देखिए साड़े तीन पर हम निसान लगाएंगे और इसकी लंबाई इसकी चोड़ाई फ्रेंड हमारी बाजू की है नौ अब इसे हम सेप लाइन दे देते हैं फ्रेंड देखिए हमने इसे सेप लाइन दे दिया है अब हमारी दूसरी जो कटिंग है कपड़े की इसे हम इसके उपर रखते है और इसकी हम कटिंग करेंगे देखिए फ्रेंड हमने इसकी कटिंग कर लिए है अब हम इसकी स्टिचिंग करेंगे देखिए फ्रेंड ये हमारी मेचिंग की है इसे हम पाइपिंग में यूस करेंगे सबसे पहले हम इसे फोल्ड कर लेते हैं और इसकी हम सिलाई कर लेते हैं देखिए हमने इसकी सिलाई कर लिए हैं अब हम इसे इसे कपड़े पर अटैच रखे इसकी हम स्टिचिंग करेंगे देखिए इस तरह इसे रखे कपड़े पर देखिए इसकी सिलाई इस तरह करेंगे अब ने सिलाई कर लिया है जो हमारे एक्स्ट्रा कपड़ा है इसे हम कटिंग कर देते हैं इसके बाद इसे हम इसके नीचे रखते हैं फ्रेंड आप देखे इसके नीचे ऐसे रखे इसे अब अब आप इसकी स्टीचिंग करें देखे हमने इसकी स्टीचिंग कर लिया है अब फ्रेंड इसके अंदर हम डोड़ी बठाते हैं पाइपिंग के लिए देखे इसकी हम स्टीचिंग करेंगे अब देखे फ्रेंड बारिक बारिक डोड़ी हमारी बनी है अब हम इसकी बाजू के हम उपर की सिलाई कर लेते हैं देखे हमारी सिलाई कंप्लीट हो चुकी है अब हम इसमें डिजाइन बठाएंगे देखे इससे आप इस तरह फोल्ड करेंगे इससे इस तरह पकड़ेंगे इससे फोल्ड करेंगे और इससे मसीन में इस तरह घुसाएं इससे सीधा कर ले ब्लाउच को और इससे घुसाएं देखे हैं कि आप देख रहे हैं हम सिलाई रुक रुक के कर रहे हैं प्रेंटे बहुत बारिक बारिक होगा इसलिए आपको मसीन को रुक रुक के सिलाई करना होगा देखें जैसे हमने इस वीडियो में किया है ठीक इसके ऊपर ऊपर फ्रेंट आप सिलाई करते हुए नीचे की और आएं प्रेंट देखें इसकी हम सिलाई कर चुके हैं अब हम इसमें डिजाइन बैठाएंगे देखें यह फ्रंट यह गोल्डेन कलर की फूल की फूल जैसी मोती है और यह प्लें मोती है इसकी हम आपको डिजाइन करके बताते हैं देखें इसे ऐसी ले इसके ऊपर इसे इस तरह अंदर से सूई ले जाएं और इसे अब अंदर ले जाएं इतना बारिक बारिक करें फ्रंट टाकि आपका हमने दूसरे कलर का धागा यूज किया है आप जो भी धागा यूज करें वो दिखें ना देखें इसे एक के ऊपर एक चड़ाते जाएं देखें हमने गोल्डन मोटी को बैठा लिया है एक के ऊपर एक देखें आप देखते होंगे बहुत खुब्सूरत लग रही है फ्रंट अब इसमें हम प्लेन मोटी बैठाएंगे देखें इसे हम इस जगह से निकालेंगे अब देखें एक एक करके हम इसमें मोटी अब हम इसकी यहाँ इसकी डिफ्रेंस आप देखेंगा अगर आप एक उंगली की डिफ्रेंस ले तो इधर भी आप एक उंगली की ही डिफ्रेंस ले और फिर इस जगह आप इसे इस तरह इसकी तुरुफाई कर ले देखें इसी तरह हम तीन लाइन इसकी कर लेंगे देखें फ्रेंड इसी तरह हमने तीनो लाइन अपनी कंप्लीट कर लिया है देखें अब हम इसकी सिलाई कर लेते हैं प्रेंड आप हमारी वीडियो को जितना से जितना से शेयर करें लाइक करें सस्क्राइब करें और हमारे कमेंड बॉक्स में कमेंड करें देखें फ्रेंड हमारा बाजू कंप्लीट है हमारी बॉक्स के स्टीचिंग और कटिंग देखें पूरी कम्प्लीट है अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें सस्क्राइब करें थैंक्यू